हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग स्वागति आप सभी लोगा हमारी स्यूटूब चम्हाइस का नाव इवाज सर जैसा कि आप लोगं को बता होगा के एम एंट्रेस एक्जाम के लिए हम आप लोगं की प्रिपेक्शन करा रहे हैं और इसके अलाबा अगर आप नीट का पर ना चाहते हैं या कि यह बहुत ही अच्छे तरीशां को समझा जाएगा तो तो आपको क्या काम करना है धिहान पूर्वक समझनी है जो मैं आप लोगों को नोट समझाओंगा उसके बाद आप लोगों को मैं को सॉल्व गराव माज इसकी हर एक छीज आप लोगों की समय में आ सके और आपको कोई भी दिखकर मैसूस ना हो तो आपको बताते हैं मैं बता है हैहे इंड्रोड्रेक्वे करते हैं सबस्वे पहली हम बात करते हैं यह है अगां तृगंडिक्षन यह जाते हैं और यह जा आप इसको ले जाएक यह मोबाल निच ले आईगा, ठीया, विश डिफर फ्रॉम बन अनुदर इन एक्स्टरॉनल आपे रेंट जैसे साइस, कलर, पैटर्न, इंटरल इस्ट्रेक्शन, नूटेशन, बेहेवियर, एंड हैवियर, मतलब इन सभी में कुछ ना कुछ सूश्म अंतर पाया जाता है, उसी को हम क्या बोलें के बाइडिवर्सिटी को बोलें के और यहां पार माइक्रो ऑगेजम एनिमल्स प्लांट से तीन चीज़ा हमारे इस आर्थ पर लिविंग ऑगेजम के लुप में फिल दो चलो, यह है फिर टेक्सोनोमी, तो टेक्सोनोमी क्या है, टेक्सोनोमी इस दा ब्रांच ऑफ बाइलोजी फॉर दा इस्टडी ऑफ ग्लासिविगेशन ऑफ ऑगिजम, मतलब हमारी इस प्रतिववर्ग बिविंग प्रकागर जीवधारी पाय जाते है, उनका अगर आप क्लासिफिकैशन करेंगे, तो वो बाइलोजी किस साखा में आएका तो आप वह लेंगे टेक्सोनोमी के अंदर रता आएगा यह पेपर में बहुत आता है, एक सब्स आताया है सिस्टेम एक्षि graduating सब्सक्राइब तो आपको बता दें यह एक और के रूप में हमने इसको बलब की और के रूप में जीवडालियों की जानकारी हमें प्राप्त करनी है यह एक ईस्टूड़ी ऑफ सिस्सेमेटिक्स तो फद्स एक्सीं इसे बोलते हैं वह लें के पौल के पर या जाथा के रूप लिनियर स्कूर इसको बोलें जानके जाता है नेखिने हैंग भी यहां निफिना ही और नेजरी और फिलासिप का निक बतातें यह इसकी उसके टो आप आप colorful यह को है ऐसे कि Ispšoot 04 अब कर देल तो आप से था देशता हैG आगे है फादर ब कॉन पीफरेस्टे सरा जो थे advant sky भी द्रीच सिसे थे यह तो आप बहुत सारे पेड़कोदों के बारे में इन्होंने क्या गिया वर्गिकर्ग क्या उनके बारे में जानकाली दिती इन्दियन टेक्सिनॉमी किसे बोलेंगे तो सांता पाउ को बोला जाता है तो यह भी आप ज्यांत लगेगा और वैसे बाएलोजी के जनक है हमारे अरस्तु साहब जै अरस्तु कमेंटर सब लोग जै रस्तु जो लखेंगे आए आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेगा आपको यहाँ पर दखाए रहा होगा यह है systematics have three field systematics के तीन हमारे पास field है कभी-कभी यह field आपको क्रम में लगाने में भी आयाता है पहले classification करेंगे फिर नोमनेकलेशन करेंगे फिर हमारे पास turn taxonomy है तो classification क्या है classification को यह आप लोगों को पता होगा इसी को वर्गी गरण बोल देते हैं जो भी जीवदारी हैं हम सभी जीवदारियों को study करेंगे तो वर्गी गरण करेंगे हम पहले इंका ठीक है तो यह हमारे grouping of organism जैसे plant हो या animal हो in different rank of the basic of their character is not as classification सभी लों का हमारा different rank बगड़ा होगी सभी के अलाग लग करेक्टर बगड़ा होगा तो उसको classification कर देंगे कोई plants है कोई animals है यह मैं पता चल जाएगा ठीक है हमें उनकी study करने में आसाली देगे इसलिए हमें classification करते हैं it helps us understanding the relationship among the organism आपको बताना है जितने भी जीवदारिया उन उन सभी का आपस में क्या संबंध है यह हम लोग उनको पता चल जाएगा it helps to give an idea of evolution पतला हमको यह भी पता चल जाएगा कि evolution हुआ कैसे है पहले प्रती पर जीवदारी कौन से थे दीरे-दीरे कैसे विकास हुआ है इन सभी चियों का हम क्या कर सकते हैं पता लगा सकते है classification के द्वारा चल आगे बढ़ते हैं यहां पर आपर आपर देख वारे होंगे naming of organism bionomial nomenclature दिखाए देना होगा आप लोग को इंपुरेंट है यह the scientific name of all kinds of organism are composed of two parts मतलब जितने भी जन्तु होते हैं दुरी नाप पद्दी यनुसा जो त्वारा दिया गया था सभी जीत जन्तुों के नाम दो बदों में दिया जाते हैं इसमें पहला होगा genus genus name होगा and the species particular organism होगा ने मनला specific epithets होगा मनला दो पदों में दिया हैंगे पहला होगा उसकी बंस दूसरा होगा जाती यह ध्यान रखिएगा और careless lineus started the practice of using bionomial nomenclature तो bionomial nomenclature दिया गया था किसके दोरा careless lineus के दोरा दिया गया था species is a group of individual having common character aesthetic and which can interbreeding to produce fertile offspring मतलब जो समान जातियां होती है वो आपस में क्या कर सकती है लेंगिक संबंध बना सकती है और जीवों को बन कर सकती है जाती सब्द था वो जॉन रेक द्वारा दिया गया था जाती वर्गी गरंट की मुलबूत इकाई होती है यह भी ध्यान रखना और careless linear में जैसे की मैंने बोला राना टिंग्रीना तो राना जो है वो बंस है टिंग्रीना जो है वो जाती है मेलकी इसी है मेंजी फिरा इंडिका मेंजी फिरा बंस है आम के पौदे का और इंडिका जो है जाती है आम के पौदे की इसमें बंस का पहलाक्षर केबिटल में होता है और जाती का पहलाक्षर में होता है थोड़े तिरच्छे होते हैं और बैग्याने के नाम के ब्रैकेट मे नहीं, जो scientific name होता है, उसके bracket में उस जन्द, बैक्यानिक का नाम डाल देते हैं, जिसने उसका नाम देते हैं, जिसने उसका नाम देते हैं, तो आपको बताने हैं, यह हो गई इस्पीसिस, इस्पीसिस को जाती बोलते हैं, यह है फैमिली, एक ग्रोफ आफ टू मोर जिनेरा, with common characteristic make a family, आपको बताने हैं, मनलब कही सारी क्या है, कही सारे, हाँ सही है, कही सारे मनलब की, इस्पीसिस आप असना मिलकर क्या करेंगी, फैमिली का निर्मार करेंगी, for example देख लो, noine, noine का बैक्यानिक नाम होता है, पैंथरा लियो, क्या आप लोग को पता था, यह दियान अब को बताते हैं, यह जो केट तो केट वगर घरा है, और यह पैंतरा वगर घरा है, 此क करेंग, इन सबी की फैमिली की फैमिली का देखा रहाता है, क्या दियान अगला है फैमिली के बाद है, यहां पर और, फैमिली मतलब कई सारी फैमिली आपसर मिलकर ओर्डर करती है जैसे the family of cat cat की family क्या है फैली डी and family of dog dog या fox इसकी है केरी डी इस group अंडर दा कॉर्णी वुरा तो आपको बता दें कॉर्णी वुरा क्या है हमारे पास order है इस order के अंदर बिल्लियां और dog और बेडि मनलब की जो बेडिया बगरा जो होती है वो सब इसी के अंदर आ जाएंगे ठीक है class related order make a class मनलब related order आपसर मिलकर class बनाएंगे मनलब जाती आपसर मिलकर family बनाएगे family आपसर मिलकर order बनाएगे order आपसर मिलकर class बनाएगे class को बर्ग बोलते हैं एक रेटेड ओर में के क्लास फर एक्जामपल सेवलर ओर्डर लाइट दोस ऑफ ताइगर के डॉंकी बैट हुमस ब्लॉंक्तु दा क्लास में में लिया मनलब यह सभी जन तु जो है यह किसके अंतरत आएंगे आपको पता होगा यह इस तंधरी के अंतरत आ फिर है फाइलम यह फाइलम इस दा लागेश्ट के डिगरी विद रिटेड क्लास ग्लॉप ऑफ टुगेदर मतलब क्लास आपासर मिलकर क्या बनाएंगी फाइलम मना देंगी तक क्लास ओफ मैमेलिया बर्ड रेप्टाइल एंफिविया फेस टुगेदर कंस्टूट ऑफ फ अगर हम बात करेंगे पौधे की तो पौधे में फाइलम ना बोलकर बोला जाता है डिवीजन ठीक है यह आगे देख पा रहे होंगे यह है किंगडम किंगडम इस दा लागेश्ट क्लूफ ऑगेश्म डिफरेंट और वेरी जे जन्रल सिर्टी इस पर एक्जांपल चाहतनी थेयरी कोई नहीं दिखाएगा और थेयरी जब तक आप नहीं पड़ेंगे तब तक आपके कोंसर कैसे बनेगे जब तक कोंसर करों के आओ Daye मानीये वह गलत भी उतने जल्दी हो जाएगा क्यों यह भी आपको बता जेते हैं जब तक हम थेयरी पर काम नहीं करेंग तब तक हमारे questions अच्छे से नहीं बन सकते तो इसलिए पहले theory पड़ो उसके बाद में questions करोगे आपको एक एक चेंसर में आ जाएंगे और questions भी बड़े आसानी से हो जाएंगे नहीं questions में आपको कर तो लोगें नहीं तो doubt बहुत सारे आजाएंगे आपको एक सबसे पहले आपको हम एक बात बताते हैं साधा आप लोगों को पता होगा एक बैग्ज्यानिक थे और एच हुई प्रत्वी पर जितने भी जीवधारी है उनको पांच भागों में पहाज किया सकता है पहला था मोनेरा फिर प्रोटिस्था फिर कभग फिर पादा फिर जंतु तो इसलगे से पांच जगर बजग नहीं आरे च्वीटे का द्वारा एंड ब्युगरी एल गई नोंट रीयल गई साब साव जगाया है कि मैनिडा के अंदर जो इलगई आते हैं जिसको व मनेampa को पो पते यह वास्तिमिक सेवाल नहीं होता हैnew यह जिए सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बता दें मोनेडा जो हमारा किंगडम है सिर्फ इसके अंदर एक कोश्क्क वाले जी पाय आते हैं तो यह सद्सक्राइब यह यूली हैं जासरे बहुत सारे बैक्टिया हों अभी दिखाया है उनिकर मैंक्रोस्क्रॉप से दें ऐसे नहीं के अाँ देर क्रोमो सोब मेटेल is not enclosed within a nuclear membrane आपको बता दें जो जीवादू की कोश्का होती है उसके चारा हो तरफ आपको बता दें केंड़क मौजूद जीवादू के अंदर केंड़क बास्त भी केंड़क मौजूद नहीं होता The monera are described as procreating meaning that their nucleometrary is a primitive form permitting carryon nucleus. आपको बता दें, जो monera के जो जीव होते हैं, उनके अंदर जो केंदग होता है, वो प्रिमिटिक का होता है, Nucleometrary जो होता है, कि बसके अंदर बास भी केंदर मौजुद नहीं होता, यह ध्यानकना. ए, opposite to these all other organism from protista to what are described a eukaryotic true, meaning that they have true nucleus. मतलब protista के अंदर वास्तिविक केंदर पाया जाएगा, लेकिन monera के अंदर वास्तिविक केंदर नहीं पाया जाएगा, इका है? Monenus जो है, consists of two main group, the eubacteria, eubacteria के अंदर टू बेक्टरिया जो होता है, वो यू बेक्टरिया के अंदर आएगे, and the archybacteria, archybacteria के अंदर ancient bacteria आएगे, मतलब प्राराम में जो बेक्टरिया थे, वो आएगे, साइनो बेक्टरिया और blue-green algae, from a distinct subgroup of eubacteria, मनलब यू बेक्टरिया के अंदर लगत ये रखे जाएगे, साइनो बेक्टरिया जो होते हैं, इसमें 9 stock N.A. बिना बहुत प्रचलित हैं, जो नैट्रून का इस्तिकर्ण करने में सायधा करते हैं, वाई मंगल की नैट्रून को लेकर भूमी में, क्या करते हैं, भूमी में नैट्रून की मात्ता को बढ़ा देते हैं, Cell wall made up of peptidoclycon, which is composed of N-acetyl glucosamine and N-acetylmuremic acid के द्वारा ये बनी हुई होगी, तो आपको बताते हैं, ये exam, मतलब की जो cell wall है, इसको धान जरू लगना, तो ये आपके paper में पूछी जा सकते हैं, Saved bacteria की saved कैसे होती है, spherical, मतलब गोलाकार होंगे, गोलाकार को बोलेंगे cocai, Rot-like, Rot-like को बोलेंगे bacillus, जैसे बोलें लेक्टो-bacillus, छड़ाकार के होते हैं, लंबे-लंबे से, Spiral, Spiral, Spiralum बोलते हैं, ये spring जैसे होते हैं, तेक है, Helicobacter pylori जो होते हैं, और आपने आपने बता सुना होगा, कोमा हातार्गे भी होते हैं, जैसे Vibrio colony, ये भी मना बताते हैं, चल्रो, आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पड़ें टिंगडम protista, ये भी आप लोगों की काम में बहुत आएगा, इस आर सिंगल सेल्ड यूनिसेललर, orgasm and heavy, well-defined membrane-bound nucleus and cell organal are present, मतलब हमारा जो प्रोटिस्टा है, इसके अंदर Nucleus, Nucleus membrane पाई जाएगे इसके अंदर, इसके अंदर कुष्कांग भी पाई जाएगे लेकिर प्रोटिटी कुष्कां के अंदर कुष्कां नहीं मिलते हैं, राइबोसों मिलता है, वो भी 17S वाला, ये भी दिहान रखना किना, इनके अंदर Mito-Pont, ये लाइस, सब कुष्कां के अंदर कुष्कां के अंदर कुष्कां काम होते हैं, जो उनने और लिटी पले आप लोग बड़ा चुके दिए, क्या है Some protists are covered with cell wall or most photosynthetic protists, but other do not possess example protojoans protists, इसको protojoans protists कहा जाता है, कुछ में मिल जाती है, cell wall present होती है किसी की से मिलते है Mode of nutrition is adder autotrophic, तो ये algae and diatums जो होते हैं, algae and diatums जो होते हैं, ये अपना खाना photosynthesis के द्वारा बना लेते हैं और heterotrophic, protojoans, जो protojoans होंगे वो दूसरों से बोजन लेंगे Some organism have hair like cilia, जैसे paramecium, paramecium में बाल जैसे बहुत साई स्रंचना पाई जाती है, इसको cilia बोलते है विप लाय फ्लेजलम जो यूगिलना है, यूगिलना के अंदर एक बाल जैसे स्रंचना बिलती है, लंगी सी, जो इसको तहरने में सायता करती है, वो यूगिलना मिलेगी and pseudopodia, pseudopodia मिलेंगे ameva candor for drocomotion, तो ameva में प्रेचलन का गोड मिलेगा, pseudomonas के दवारा, यूगिलना में मिलेगा, फ्रेजलम के दवारा, उपराविसे में मिलेगा, सीलिया के दवारा, ये भी आप दियान रखिएगा, important part है, यूगिलना and its relative perform photosynthesis in light, आपको बताता है, यूगिलना के ये बिसस्ता है कि ये दिन में, light में, क्या काम कर सकता है, बताए आपको, ये खुद अपना खाना बना सकता है, इन डाग and in the presence of organic matter, they rich cover of saprophytic nutrition, आपको बताता है, जिस समें dark, मनलब light नहीं होती, तो उस समें ये क्या काम करता है, अपना खाना खुद भी बना पाता, तो ये saprophytic nutrition वी तरह है, दूस्रों से बुज़ान ले लेता है, such a dual nutrition is called mixotrophic nutrition, पेपर में अगर mixotrophic nutrition किस में देखने को मिलेगा, तो आप पहेंगे ये युग्रिना में देखने को मिलेगा, ओर्गशम विद mixotrophic nutrition are called plant animal, मतलब इस युग्रिना के अंदर, plant or animal दोनों की properties मिलती है, इसलिए इसकी दोनों की सायोजक कडिया, सायोजक कडिय 600 जो कि van नेती में बीमार कर देते हैं सर्चे एंटमीव हेस्टेलिट शो grow उनले appel इंपाज मोडिएम पर जीली से क्या होता है मलेरिया और मलेरिया आए इनापलीपलिकर अग्याय लीष्मानिया तो लीस मानिया प्रोटोजवा जो होगा वो काला जार बीमारी कर देता है ट्रिप्नोसोमा जो होगा यह भी एक प्रोटोजवा है जिससे स्लीपिंग सिक्नेस मतलब निंद्रा रोग हो जाता है यह लास्ट वाला जो पॉइंट है काफी इंपूरेंट है यहां से कोस्स आने की संभावना भी बहुत चाहा इसकी सोट लेना चाहो तो इनका इसकी सोट ले सकते हो जैसी थिए आपको नहीं मिलेगी कहीं चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर आप लोग देख पा रहे हैं यह है किमिडम फंगी दोगों फंगी को बोलते हैं फपूंदी या फंगत फंगस बोल देते हैं इसमें राय जो पस म्यूकर होता है मश्रूम नाम सुना होगा मश्रूम की खेती भी बहुत हुत यह खाया पर आप वोजन के लूप में है वोजन के लूप में है तोड़ स्टूल आर सम परमन टाप फंगी वनस्ट यह अर्मिली एंड सेवली बोलते हैं यह जो खाया दी जाता है इसम्रूम हगा ने जाता है जो लिए बिस बाल को इस तेक्ष्ट को पाइल है मोस्ट फंगी आर में in the form of mad like stitches called mycelium, तो जो हाइफे है, ये जब ब्रो कर जाते है, तो इसी से बन जाता mycelium, तो किए न? माइसीलियम हाइफे, इन सब्दों का इस्तेमाल किसमें करते हैं? पंगसमें करते हैं, तिका है? हाइफे पॉसेस्स गिंट सेल वाल मेड ओफ काइटिन, तो आपको बताते हैं, जो कवक की कोश्का बित्ती बनी होती है, वो काई दिस्मिल कर बनी हुई होती है, जो कि polysaccharide होता है, ये भी धियान दखेगा, multi-cellular in a nature, मतलब mostly जो हमारे पास fungus होते हैं, वो multi-cellular होते हैं, लेकिन yeast जो होता है, वो ये भी धियान दखेगा, क्या है, absorb nutrition from debtor or living organism, reserve food material age glycogen, आपको बताते हैं, ये क्या काम करते हैं, जो कवक होते हैं, ये अपने अंदर भोजन को जो स्टो करके रूप में कर लेते हैं, वो glycogen के रूप में कर लेते हैं, ये भी धियान दखना पेपर में आता है, पहनी सीलियम वाजना source of first discovered antibiotic, penicillin, आपको बताते हैं, सबसे पहली antibiotic जो बनी थी, वो penicillin बनी थी, जो penicillin नुटितम नामक कवक के द्वारा, एलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा बनाई गई थी, ये धियान रखिएगा, येस्ट, येस्ट को बोलते हैं, सेकरोमाइस सेरिवेसी, येस्ट को बनाना है, पापे बनाने है, केक बनाना है, इसमें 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 इ लाइकेन आर एन एस्सोसियेशन ऑफ फंगस एंड एल्गे विच इस तो अर्गेजम आर दा ग्रोश दी एस्सोसियेटेड विच एच अधर एस्टू फॉर्म एस सिंगल प्रांट्स तो आपको बताते हैं जो लाइकेन होता है वो कभाक और सेवाल दोनों से मिलकर बना हुआ होता है ठीक है दा लाइकेन रिप्रेजेंट ए मिल्चल सेविसिस फ्रॉम विच बहुत और बेनिफिट आपको बताते हैं जो लाइकेन होता है इसमें सेवाल और कभक दोनों एक दूसरी को फाइदा पहुँचाते हैं जिसलिए सहजीवी संबंद के रूप में इस्तिमल कि मिलेंगे टिक है तो रोलत के किनाणीकम मिलेंगे और अंद्र की साथ में ज्याधा मिलेंगे तो आपको बताते हैं जहां optimize कम होगा वहाँ यह ज्यादा मिलेंगे ज्यादा होगा पहले कम कि आघे बड़ते हैं यहां पर आप लोग दिक पार होंगे देखिए चलो यह है kingdom planty तो आपको बताते है kingdom planty में plants के बारे में बात की जाए plants are multi-cellular eukaryotic photosynthetic autotrophic having cellulo cell wall तो आपको बताते हैं जो पेड़ पौदे होते हैं all our embryo fights all our embryo fights many of many of the body cells contain the green pigment chlorophyll and photosynthesis आपको बता ही होगा ग्रेड़ ग्रीन कलंगी होती है क्योंकि उसके अंदर pigment मेरता है chlorophyll और chlorophyll के अंदर एक धातु मिल के magnesium यह भी धिया रखना है kingdom planting is very large मनलब बहुत बड़ा है planty माला it is divided into four division algae, briophyta, teido phyta and isporn mitophyta इनको चार भावन बाटा लिया है सबसे पहले algae आईते काई बोलते है ब्राइव फाइटा आई थे जिसमें मौस बार रखाता है पर टेड़ू फाइटा आई थे जिसको बुला जाता है फंड वगर आते हैं इसमें और रहते इसमें मेटो फाइटा इसके अंदर जिम नुस्पम और इंजिसम दोनों रखे जाते हैं इलगई एक्वाटे के एंड नेचर माला एल गई जो स्रेवाल होते हैं पानी के उबर तेड़ति रहती है ब्राइव फाइटा एमफिबियस ओफ प्लांट किंग्डम नौन वस्कुलर तो एमफिबियस ओफ प्लांट किंग्डम किसे बोलेंगे ब्राइव फाइटा यहां पर बीखने मार होगा वस्कोर प्रेज़न्ट इसके अंदर पायएंगे यहां पर देखो इस पर मेंटो फाइटा इन्टु इन्टु यह फोड़ेंट आप यहां पर यह फोट इस इन्टु घेड नेकेड शीड नौल इंटु आपको सीरिवाओ इस वरी आपको बजाते इसके एंदर शीड जो होंगे वो तो मिल जाएंगे लेकिन जो सीड है जो बीज है वो चात्रप से ओवरी के दोरा तका हुआ नहीं होगा इसलिए इनके अंदर बीज बनते हैं लेकिन फलका निमार नहीं होता जैसे साइकस और पाइनस यह ध्यान अगिना एंजियो स्मम सीड इनको से ओवरी वर्ड आ डिवाड़े इन तू आपको बता रहा है एंजियो स्पर्ण मुझे होता है इसमें दो बीज पत्र पाए जाते हैं यह मोनो कॉंट्ट्र इसमें एक मिलेगा एक मिलेगा एक मिलेगा एक बीज पत्र मिलेगा तो इस तरहिके से मैंने आप लोंको य क्या है इससे अगली वीडियो जो हमारी आएगी वह आएगी ब्लांट किंग्डम पर सेवाल बगरा डिल्टिल में पढ़ाएंगे ब्राइव फाइटा ट्रेटो फाइडा जिम में उसमें पढ़ेंगे उसके बाद में हम एनिवल किंग्डम पढ़ेंगे तो यह बहुत करेंट थी इससे आगे बाला जो पाट है उसमसर में बाथ के बारे आप लोगो बीडियो है से यह अगी अगला ब्रिश्रम झाशेटो के भारे में हमें इससे की हर वीडियो से आपके पार जो अचले के हुलाएग अगर हैकि आप लोगोहंगों ने सेल और टिश्जू बा formulated चेप्टर नहीं देखा तो आपको बता दें डिस्क्रिप्शन में लिक देदूँगा मैं वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं मिलते हैं एक्षी देख देख